नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGETTED1 पे। तो आज हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए एक ऐसा कॉन्सेप्ट, एक ऐसी क्लास जिसमें आप जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आपका फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, एक्सक्रीशन, इन सारे टॉपिक को आज हम सिर्फ एक वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे कि अगर आपने पूरा सिलेबस नहीं कवर किया है इन पिछले महीनों में, तो आपके पास एक मौका है जहाँ पे <clears throat> आप इंपॉर्टेंट टॉपिक्स ही वो सब एस्पेक्ट देखेंगे जहाँ से लगातार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए, टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को डायरेक्टली। तो सबसे पहले आज हम कवर करेंगे most important topic photosynthesis. Photosynthesis कितने रिएक्शंस में होती है, क्या-क्या होते हैं उसके इंपॉर्टेंट टर्म्स और क्या-क्या होते हैं उससे जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम्स में आते हैं। तो इन सारे टॉपिक को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस। तो देखिए, सबसे पहले जान लीजिए कि फोटोसिंथेसिस होता कहाँ पे है और जिस ऑर्गेनेल के अंदर होता है उसके अंदर इंपॉर्टेंट जो सेक्शंस है वो क्या-क्या है। तो हम बात करेंगे क्लोरोप्लास्ट के बारे में। क्लोरोप्लास्ट वो सेल ऑर्गेनेल होता है जहाँ पर जहाँ पर फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है वो होता है। ठीक है, अब इसके इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स के बारे में जान लीजिए। तो क्लोरोप्लास्ट के अंदर ये जो आप देख रहे हैं ना, ये है क्लोरोप्लास्ट की डबल मेम्ब्रेन। ठीक है, आपको पता है क्लोरोप्लास्ट, माइटोकॉन्ड्रिया और कई सारे से न्यूक्लियर न्यूक्लियस है, ये सभी डबल मेम्ब्रेनस ऑर्गेनेल होते हैं। ठीक है, दूसरी चीज़ यहाँ पे जो आप मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ देखेंगे जहाँ पर कि आपका फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होता है, ये आपको इस सेंट्रल एरिया में नज़र आएगा। ठीक है, ये आप जो देख रहे हैं ऊपर, इसे आप कहेंगे लैमेला या लैकुने भी कह सकते हैं। ठीक है, ये जो आपको एक थाली की तरह, प्लेट की तरह नज़र आ रहा है, ये है आपका थाइलाकॉइड। ठीक है, और ये पूरा थाली का जो सेट है, प्लेट का सेट है, ये आपका कहलाएगा ग्रेना। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग is कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर क्या पाया जाता है, डीएनए। ठीक है, तो यहाँ पे जो क्लोरोप्लास्ट डीएनए पाया जाता है, एक और सेल ऑर्गेनेल है जिसका नाम है माइटोकॉन्ड्रिया, वहाँ पे भी पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट। ठीक है, सेकंड थिंग इज कि आपका एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल है दैट इज कॉल्ड प्लास्टोग्लोब्यूल। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट प्रोटीन एसिड्स पार्टिकल्स होते हैं जो कि क्लोरोप्लास्ट के अंदर प्रेजेंट होते हैं। सेकंड थिंग इज राइबोसोम्स पाए जाते हैं इसके अंदर, क्योंकि प्रोटीन फैक्ट्री कहा जाता है राइबोसोम्स को, को तो यहाँ पे राइबोसोम जो होते हैं वो प्रोटीन प्रोडक्शन का काम करते हैं। सेकेंड देखिए स्टार्च ग्रेन्यूल, तो रिजर्व फूड के रूप में प्रेजेंट होते हैं स्टार्च ग्रेन्यूल। अगला देखिएगा स्ट्रोमा, तो ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना, इन ग्रेना और थाइलाकॉइड को छोड़कर ये जो आप यहाँ पे देख रहे हैं ना extra material orange, yellowish orange colour का, तो ये आपका क्या है, स्ट्रोमा। ठीक है, सेकेंड थिंग इज कि यहाँ पे जो फोटोसिंथेसिस होती है ना, ये कहाँ पे होती है? क्लोरोप्लास्ट के अंदर, ठीक है। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि फोटो जो साइक्लिक, आपको अभी हम आपको बताएंगे कि जो फोटोसिंथेसिस होती है वो दो टाइप्स की रिएक्शंस में होती है। पहली जो होती है लाइट रिएक्शन और दूसरी होती है डार्क रिएक्शन, ठीक है। लाइट रिएक्शन को भी फर्दर आप दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, साइक्लिक और नॉन साइक्लिक। तो साइक्लिक जो होती है वो होती है आपकी P S one photo system first में, और इसको जो है साइक्लिक फोटो फॉस्फोरिलेशन क्यों कहा जाता है ये अभी हम डिस्कस करेंगे। ये होता कहाँ है? तो लैमेला के अंदर होता है। ये जो लैमेला आप देख रहे हैं ना, लैमिना ये जो दो ग्राना को कनेक्ट करने का काम करता है ये वाला, इसे कहा जाता है लैमिना, ठीक है। तो इसी के अंदर होता है साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, ठीक है। अच्छा, डार्क रिएक्शन कहाँ होती है? तो आप जो स्ट्रोमा देख रहे हैं ना, स्ट्रोमा के अंदर होता है, यहाँ पर, यहाँ पे होता है डार्क रिएक्शन, ठीक है। दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है? तो लाइट रिएक्शन जो होती है लाइट डिपेंडेंट होती है और डार्क रिएक्शन क्या होता है, लाइट इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है। चलिए इस पर आगे चल करके चर्चा करेंगे। तो क्लोरोप्लास्ट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स थे आपने यहाँ पे देखे, इंपॉर्टेंट पार्ट्स जो इसके अंदर पाए जाते हैं इनके बारे में भी आपने चर्चा करी। चलिए अब देखते हैं रिएक्शंस के बारे में। तो फोटोसिंथेसिस जो है आपका, ये दो टाइप्स की रिएक्शन के आ, दो टाइप्स की रिएक्शन में होता है। पहले चीज़, पहला जो रिएक्शन होता है that is called light reaction, जो कि सोलर एनर्जी को केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देती है और एटीपी से एटीपी और एनएडीपी का प्रोडक्शन करती है, ठीक है। दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ है आपकी डार्क रिएक्शन, ठीक है। डार्क रिएक्शन जिसे आप Calvin cycle, C three cycle के नाम से भी जानते हैं, और ये जो रिएक्शन है आपका ये लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन होती है, ये भी आपको जानना बेहद ही ज़रूरी है, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या होता है? तो यहाँ पे एटीपी जो जनरेटेड होता है लाइट रिएक्शंस में, ये एनर्जी, इससे जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है ना, ये शुगर सिंथेसिस के काम आती है। दूसरी चीज़ कि एन ए डी पी एच जो यहाँ पे प्रोड्यूस होता है, एन ए डी पी एच का जो प्रोडक्शन होता है, ठीक है, ये लाइट रिएक्शंस के द्वारा प्रोवाइड किया गया होता है। तो इससे जब इलेक्ट्रॉन एक्साइट हो जाते हैं ना, सॉरी, इसके जब इलेक्ट्रॉन का प्रोडक्शन होता है तो ये रिड्यूस हो जाते हैं by the help of carbon dioxide glucose की फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। तो ये तो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है आपके इस फोटोसिंथेसिस के, ठीक है। अब देखिए आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये आपका है लाइट रिएक्शन, ये क्या ये क्या है आपका डार्क रिएक्शन, ठीक है। वेरी क्लियरली आप यहाँ पे देख रहे हैं कि लाइट रिएक्शन के अंदर N A D P plus utilise होता है, कहाँ से निकल के? कैल्विन साइकिल से। कैल्विन साइकिल से निकल के एन ए डी पी जो है ये <clears throat> क्या होता है, लाइट रिएक्शन में जाता है, प्लस एक और पी आ जाता है तो ए डी पी से ए टी पी में कन्वर्ट हो जाता है। फिर नेक्स्ट स्टेप में आप क्या देखेंगे, लाइट रिएक्शन से एटीपी निकल के कैल्विन साइकिल में जाता है और एन और एन ए डी पी एच निकल कर के कैल्विन साइकिल में जाता है, ठीक है। लाइट रिएक्शन जो होती है इसमें पानी यूटिलाइज होता है एच टू ओ और ऑक्सीजन रिलीज होता है, जबकि कैल्विन साइकिल के अंदर सी ओ टू यूटिलाइज होता है और शुगर यानी कि C six H twelve O six इसका प्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए।
अगला क्वेश्चन देख सॉरी अगला कॉन्सेप्ट देखिएगा जो कि आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। लाइट रिएक्शन की हम बात कर रहे थे तो लाइट रिएक्शन आपकी क्या होती है, जो आपकी लाइट रिएक्शन है वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड होते हैं। पहला है आपका नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन और दूसरा है आपका साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले हम बात करेंगे नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन के बारे में, ठीक है। चलिए देखिए स्क्रीन पे, इसमें देखिए बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। अगर आपको उस तरीके से नहीं समझ में आएगा तो हम एक छोटा सा एग्जाम्पल कहानी बताएंगे आपको, जिसके थ्रू आपको क्लियरली समझ में आएगा। देखिए होता क्या है कि यहाँ पे एक सन है, ठीक है। आपको ऐसा अज्यूम करना है कि यहाँ पे क्या है, सन है, ठीक, सन ऐसा थोड़ा सा डिज़ाइनर सन हो गया but <laughs> you can compensate here. तो देखिए होता क्या है कि सन जो होता है ना, ये फोटो सिस्टम, ये देखिए पहले ये जान लीजिए फोटो सिस्टम है क्या यहाँ पे। तो ये है आपका क्या फोटो, सॉरी ये है आपका क्या, एक सेकेंड, ये आपका है फोटो सिस्टम वन, ठीक है, फोटो सिस्टम वन और photo system sorry photo system one photo system two है, ये फोटो सिस्टम टू है, ठीक है। और ये कितनी वेवलेंथ पे होता है, तो पी सिक्स एटी यानी छः सौ अस्सी एम एम पे होता है आपका क्या, फोटो सिस्टम टू, ठीक है। एक चीज़ और कि इसके सेंट्रल एरिया में होता है chlorophyll A, C H I C H L A यानी कि क्लोरोफिल ए होता है सेंट्रल में, और इसके किनारे किनारे आप देखेंगे तो एसेसरी पिगमेंट्स हो, होते हैं, ठीक है, जिनमें कैरोटेनॉइड्स प्रेजेंट होते हैं। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट था आप सभी के लिए, सेंट्रल एरिया में क्या होता है, क्लोरोफिल ए, ठीक है। उसी प्रकार आप देखेंगे यहाँ जो आपका है फोटो सिस्टम वन, ठीक है, फोटो सिस्टम वन जो है इसके अंदर पाया जाता है आपका क्लोरोफिल बी, ठीक है। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आप सभी के लिए। चलिए अच्छा, फोटो सिस्टम टू टू जो होता है कितनी वेवलेंथ पे होता है, तो सात सौ एन एम पे होता है आपका फोटो सिस्टम टू, ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला देखिएगा, अब देखिए ये जो साइक्लिक नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन है, क्योंकि नॉन साइक्लिक है तो कहीं ना कहीं से तो स्टार्ट ही होती होगी। तो देखिए इसे कहाँ से स्टार्ट होती है, ये आपका सन है, ठीक है, यहाँ से इसको, चलिए जो भी आपका टेढ़ा मेढ़ा सन, इसे आप ऐसे अज्यूम कर सकते हैं। ये जो सन है यहाँ पे, ये एनर्जी, इसकी एनर्जी है यानी कि जो सनलाइट है वो इस फोटो सिस्टम टू के ऊपर गिरती है, ठीक है। अच्छा, फोटो सिस्टम के ऊपर गिरती तो है, लेकिन जब एनर्जी इसके पास आती है ना तो इसके बाद ये एक्साइट हो जाता है और इलेक्ट्रॉन का प्रोडक्शन करता है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन का प्रोडक्शन करता है कहाँ, और इलेक्ट्रॉन जो है एक्साइटेड स्टेट में होकर के प्राइमरी एक्सेप्टर के पास पहुंच जाता है, ठीक है। लेकिन इससे पहले जो H two O H H two O इनके वाटर का स्प्लिटिंग होता है, इसे कहा जाता है प्रोटोलिसिस, ठीक है। प्रोटोलिसिस मतलब कि प्रोटोन का सिंथेसिस, ठीक है। तो ये होता कहाँ से है, पानी जो होता है यानी कि एच टू ओ जो होता है ये दो पार्ट्स में टूट जाता है, पहला टू एच प्लस और दूसरा क्या होता है ऑक्सीजन। ये आपका सिंगल ऑक्सीजन होता है जिसे नेसेंट ऑक्सीजन के नाम से भी जाना जाता है, प्लस दो इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं यहाँ से, ठीक है।
तो ये आपका क्या कहलाता है, प्रोटोलिसिस ऑफ वाटर, ठीक है। तो दो इलेक्ट्रॉन, अच्छा ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे क्यों आते हैं, तो देखिए ये बिल्कुल लास्ट में आपको बताना चाहिए था, लेकिन हमने पहले ही बता दिया। क्यों? क्योंकि देखिए जब आपके पास एक, आपके पॉकेट में आपके पास दो रुपए हैं, ठीक है, तो आपने किसी और को दे दिए तो आपके पास तो कुछ भी नहीं बचे, और आप घर से बाहर जाएंगे तो आपको कुछ तो चाहिए ना money for your future uses, तो आप क्या करेंगे, किसी और से ले लेंगे या घर से ले लेंगे। तो बिल्कुल वही कॉन्सेप्ट है कि यहाँ पर जो दो इलेक्ट्रॉन था ना एक्साइटेड स्टेट में आकर के ये क्या किसके पास चला गया, प्राइमरी एक्सेप्टर के पास। तो इसे भी तो दो इलेक्ट्रॉन की ज़रूरत है, तो ये कहाँ से लेता है, ये जो प्रोटोलिसिस की जो रिएक्शन थी जिसमें एच टू ओ जो है वो टूट जाता है दो पार्ट्स में, तो वहाँ से इसको दो इलेक्ट्रॉन मिलता है, ठीक है। तो बहुत ही माइन्यूट प्रोसेस है, इसको बहुत ही ध्यान के साथ में समझते चले जाइएगा, ठीक है। दूसरा देखिए, जो वाटर का स्प्लिटिंग है वो नेसेंट ऑक्सीजन रिलीज करता है, जैसे कि आप इमेज पे देख रहे हैं। दूसरा देखिए, जैसे इलेक्ट्रॉन एक्साइटेड स्टेट में होता है ये जाता है प्राइमरी एक्सेप्टर के पास, ठीक है। प्राइमरी एक्सेप्टर, एक्सेप्टर के प्राइमरी जो एक्सेप्टर होता है दो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, ठीक है। उसके बाद ये सेकंड कंपोनेंट के पास ये फिर एक्साइटेड होता है प्राइमरी एक्सेप्टर और दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, ठीक है। अब ये दो इलेक्ट्रॉन इसने रिलीज किए तो ये दो इलेक्ट्रॉन कहाँ गए, ये गए पी क्यू के पास, जिसे कहा जाता है प्लास्टोक्विनॉन, ठीक है। प्लास्टोक्विनॉन ने क्या किया, ये जो दो इलेक्ट्रॉन है इनको एक्सेप्ट किया, ठीक है। अब इसके पास दो एक्स्ट्रा हो गए, भाई ये जितना कंपेंसेट कर सकता है उससे भी इसके पास दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा हो गए, तो ये क्या करता है, ये भी दो इलेक्ट्रॉन रिलीज करता है, ठीक है। अब ये दो इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ तो इसके रास्ते में कौन आता है, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स, ठीक है, जिसे साइटोक्विनॉन भी कहा, साइटोक्विनॉन भी कहा जाता है। तो साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स जो है इसके पास दो इलेक्ट्रॉन आया, ठीक है। अब ये भी जितना कंपेंसेट कर सकता था इसके पास दो और आ गए, तो ये भी अपना दो जो इलेक्ट्रॉन है वो रिलीज करेगा। अब जो इलेक्ट्रॉन है वो किसके पास आएगा, इसके पास, जिसे कहते हैं पीसी यानी प्लास्टोसाइनिन, ठीक है। वेरी गुड। यहाँ तक आपने क्या देखा कि इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहा है, प्राइमरी प्राइमरी एक्सेप्टर, फिर प्लास्टोक्विनॉन, फिर साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स और लास्ट में आया था आपका प्लास्टोसाइनिन, ठीक है। तो यहाँ तक इलेक्ट्रॉन गया। अब इसके पास भी जितना इलेक्ट्रॉन कंपनसेट कर सकता था इसके पास भी ज़्यादा हो गया, तो ये कहाँ रिलीज़ करता है, फोटो सिस्टम वन में, ठीक है, फोटो सिस्टम वन में इसे रिलीज़ करता है, ठीक है। अब देखिए ये भी यहाँ पे एक्साइटेड हो जाता है, ठीक, और एक्साइटेड स्टेट में फिर से जो इलेक्ट्रॉन है इसको रिलीज़ करता है, दो इलेक्ट्रॉन फिर से रिलीज़ होते हैं यहाँ पे, और फिर वो जाते हैं प्राइमरी एक्सेप्टर के पास, और फिर प्राइमरी एक्सेप्टर दो इलेक्ट्रॉन रिलीज़ करता है, और फिर इलेक्ट्रॉन किसके पास जाता है, एफ डी यानी कि किसके पास जाता है, फेरिडॉक्सिन के पास, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ये आप सभी के लिए। अब फेरिडॉक्सिन के पास, फेरिडॉक्सिन जो क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स जो होता है ना फेरेडॉक्सिन की जो जो आउटर मेम्ब्रेन होती है थायरी थाइलोकॉइड की, वहाँ पर ये इंपॉर्टेंट जो प्रोसेस है पूरा होता है, ठीक है। कहाँ पर, कहाँ क्या होता है, नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन। आपसे भी पूछा जा सकता है कि नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन कहाँ पे होता है, तो थाइलोकॉइड के होता है, थाइलोकॉइड के आउटर मेम्ब्रेन में, ठीक है। इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। अब देखिए यहाँ फेरेडॉक्सिन के पास दो इलेक्ट्रॉन गए, तो फेरेडॉक्सिन ने क्या किया कि एन ए डी पी प्लस जो था, N A D P plus, तो एक एंजाइम होता है N A D P plus reductase, इसकी हेल्प से N A D P plus को दो, दो इलेक्ट्रॉन्स और देता है और H प्लस जो है यहाँ पे रिलीज हो जाता है। अब ये एन ए डी पी से किस में बदल जाता है, एन ए डी पी एच में, ठीक है। तो ये था आपका नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, ठीक है। चलिए अब साइक्लिक की बात करते हैं। तो साइक्लिक में देखिए क्या होता है, ये जो आपने देखा नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन, ठीक है, यहाँ से क्या हुआ कि ये फोटो सिस्टम वन के पास जो है, फोटो सिस्टम वन के पास जो है इलेक्ट्रॉन्स आए, ठीक है। फिर इसने क्या किया, पीईपी यानी कि प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास इसने फिर से दिए इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो एक आपने एक चेन सी आपने देखी ना वापस, यहाँ देखिए एक सेकेंड, यहाँ देखिएगा, यहाँ पे क्या देखा आपने कि फोटो सिस्टम वन के पास जब इलेक्ट्रॉन आया तो इसने क्या किया, फिर से इलेक्ट्रॉन को रिलीज किया, ठीक। इसे किसने लिया, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने। इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ने दो इलेक्ट्रॉन फेरिडॉक्सिन को दिए, फेरिडॉक्सिन ने फिर इलेक्ट्रॉन रिलीज किया तो साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स के, के पास आया, साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स ने फिर पीसी यानी कि प्लास्टोसाइनिन को दिया और इसने फिर इलेक्ट्रॉन ला दिया वापस फोटो सिस्टम वन में, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ आपको नोटिस करना है कि एनर्जी जो होती है जिस कीमोसिंथेटिक प्रोसेस के लिए ये कहाँ से मिलती है, तो साइटोक्रोम कॉम्प्लेक्स से मिल जाती है, जो भी इम्पॉर्टेंट एनर्जी होती है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे मेरे ख्याल से आपने यहाँ पे साइक्लिक रिएक्शन भी समझी, नॉन साइक्लिक भी एनर्जी, नॉन साइक्लिक जो रिएक्शन था उसे भी समझा, ठीक है। आगे देखिए, आगे हम बात करते हैं साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन के बीच में डिफरेंस क्या है। यहाँ से भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके हर एग्जामिनेशन में, चाहे आप LT grade की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे आप GIC की प्रिपरेशन कर रहे हो, tgt PGT किसकी भी प्रिपरेशन कर रहे हो, आपका इंपॉर्टेंट सेक्शन है आपके एग्जाम्स के लिए, ठीक है। चलिए <clears throat> अब देखिएगा दोनों के बीच में डिफरेंस है क्या। तो सबसे पहले हम बात करेंगे साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन की, ठीक है। तो पहला डिफरेंस देखिए कि जो साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन है वो किस में होता है, पी एस वन में, यानी कि फोटो सिस्टम वन में सिर्फ होता है, जबकि नॉन साइक्लिक फोटो फोटोफॉस्फोरिलेशन आपके पी एस टू और पी एस वन दोनों के अंदर पाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस। दूसरा, रिएक्शन सेंटर जो होता है साइक्लिक फोटो फोटोफॉस्फोरिलेशन का वो होता है पी सेवन हंड्रेड, जबकि नॉन साइक्लिक का होता है पी सिक्स एटी, ठीक है। अभी हमने इमेज में यही चीज़ें समझी है, ठीक है। दूसरी चीज़, इलेक्ट्रॉन रिलीज जब होता है ना तो साइकिल साइकिल्ड बैक होता है, यानी कि जब इलेक्ट्रॉन रिलीज हुआ तो वापस से वो पी एस सेवेंटी के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो वापस आ जाता है, ताकि साइकिल जो है वो कंप्लीट हो सके और रोटेशन चालू रहे।
लेकिन नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन अगर एक बार रिलीज हो गया तो इस, ये वापस नहीं आता है, ठीक है, साइकिल बैक होकर वापस नहीं आता। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। दूसरा, साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन में फोटोलिसिस ऑफ वाटर जो है वो नहीं होता, लेकिन नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन में इनिशियल स्टेप में ही फोटोलिसिस का प्रोसेस हो जाता है, ठीक है। पांचवा डिफरेंस देखिए कि यहाँ पे एटीपी का जो है वो सिंथेसिस होता है, लेकिन नॉन साइक्लिक में क्या होता है, एटीपी और एनएडीपीएच का जो है ये H प्लस के साथ में मिल करके एनएडीपीएच का जो है वो सिंथेसिस करते हैं, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ एटीपी का होता है, लेकिन यहाँ पे एटीपी प्लस एनएडीपीएच का जो सिंथेसिस है वो होता है। नेक्स्ट देखिए, फोटोफॉस्फोरिलेशन जो है वो दो प्लेसेस में होता है, जबकि सॉरी साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन जो होता है वो दो प्लेसेस में होता है, जबकि नॉन साइक्लिक जो है ये केवल एक जगह पे होता है, ठीक है। तो नॉन साइक्लिक जो है, साइक्लिक जो है आपका नॉन साइक्लिक है आपका थाइलाकॉइड की आउटर मेम्ब्रेन में होता है, ये तो आपको पता है, ठीक है। और दूसरी चीज़ है ये क्या जो स्ट्रोमा होता है ना उसके अंदर भी देखा जाता है, ठीक है। थाइलाकॉइड के अंदर P S P S one और पी एस टू दोनों होता है, इसलिए यहाँ पे नॉन साइक्लिक और साइक्लिक दोनों ही होता है। लेकिन जो आपका स्ट्रोमा लैमेला है इसके अंदर केवल साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन होती है, ठीक है। तो आपने देखा कि यहाँ पे दो प्लेसेस के अंदर ये होता है। सेवेंथ डिफरेंस देखिए कि यहाँ पे किसी भी एक्सटर्नल इलेक्ट्रॉन डोनर की आवश्यकता नहीं होती, ठीक है, क्योंकि ये नॉन साइक्लिक है तो एक टाइम ऐसा आता है जब इलेक्ट्रॉन लैप्स हो जाता है, लेकिन जो सॉरी क्योंकि साइक्लिक है ना, साइक्लिक है तो अगर इलेक्ट्रॉन कहीं से भी एक्साइट बैक एक्साइट हो रहा है तो एक्साइट तो वो वापस से कम बैक करता है अपने सिस्टम के अंदर, फोटो सिस्टम के अंदर, ठीक है। इसलिए यहाँ पे किसी भी एक्सटर्नल इलेक्ट्रॉन डोनर की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन नॉन साइक्लिक के अंदर सबसे पहले इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है, जो कि फोटोलिसिस ऑफ वाटर से होता है, ठीक है। अभी हमने डिस्कस किया ना कि फोटो जब एच टू है जब टूटता है, फोटोलिसिस होती है, तो टू एच प्लस के साथ में नेसेंट ऑक्सीजन जो है वो रिलीज होता है, ठीक है, जो हमने अभी देखा, और प्लस साथ में दो इलेक्ट्रॉन रिलीज होते हैं, ठीक। अगला देखिएगा आठथ वाला डिफरेंस कि यहाँ पे डाइक्लोरो डाईमेथिल यूरिया जो होता है इससे सेंसिटिव नहीं होता, लेकिन ये जो है आपका नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोरिलेशन ये डीसीएमआई और डीसीएमआई जो होता है ना यहाँ पे इलेक्ट्रॉन फ्लो को इनहिबिट कर देता है, रोक देता है, ठीक है। तो दोनों के बीच में इंपॉर्टेंट डिफरेंस था, इसे ध्यान से देख लीजिएगा क्योंकि यहाँ से कई सारे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में ऑलरेडी आ चुके हैं। अगला टॉपिक देखिए, अब देखिए आज का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है that is C three cycle, जिसे आप कैल्विन साइकिल के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो आपकी कैल्विन साइकिल है ये तीन स्टेप्स में फॉलो होती है। सबसे पहला है आपका कार्बोक्सिलेशन, जिसे आप कार्बन फिक्सेशन के नाम से भी जानते हैं। दूसरा है आपका रिडक्शन डिवीजन, जिसे आप रिडक्शन के नाम से जानते हैं। तीसरा है आपका रीजनरेशन ऑफ RUBP, ठीक। तो टोटल यहाँ पे तीन स्टेप्स जो है वो देख, तीन स्टेजेस जो है वो देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम बात करेंगे कार्बन फिक्सेशन की, ठीक है। तो ये इमेज आपकी ज़्यादा इलेबोरेटेड फॉर्म में नहीं है, स्टेप्स समझाने के लिए हमने इस इमेज को आपको आपके सामने दिखाया था। अब देखिए स्टेजेस समझाने के लिए, अब देखिए स्टेप्स में अभी हमने स्टेजेस की बात की ना, अभी देखिए स्टेप्स की बात करते हैं कि किन चार मेजर स्टेप्स में जो सी थ्री साइकिल है, कैल्विन साइकिल है, कंप्लीट होती है। सबसे पहला देखिए कार्बन फिक्सेशन। तो इसमें क्या होता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है R U B P, R U B P क्या है, एक प्रकार का शुगर है, ठीक है। आर यू बी पी जो होता है रुबिस्को एंजाइम के प्रेजेंस में जब एक दूसरे के साथ बाउंड होता है, यानी C O two plus R U B P, R U B P क्या है, रिबुलेस बाइफॉस्फेट। जब एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में मिक्स होता है तो ये बनाता है, in, in presence of rubisco enzyme, तो ये बनाता है सिक्स कार्बन ग्लूकोज का मॉलिक्यूल, ठीक है। अच्छा, अब ये जो सिक्स कार्बन ग्लूको मॉलिक्यूल है ग्लूकोज का, ये दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइडेड हो जाता है, जिसमें थ्री कार्बन थ्री कार्बन आते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पे क्या हुआ कि थ्री कार्बन थ्री कार्बन में बढ़ गया। अब ये थ्री कार्बन जो आप देख रहे हैं, थ्री कार्बन कंपाउंड आपका क्या है, थ्री पी जी ए, ठीक है, जिसे कहा जाता है थ्री फोस्फोग्लिसरेट, ठीक है। क्या कहेंगे आप, थ्री फोस्फोग्लिसरिक एसिड या फिर ग्लिसरेट भी कह सकते हैं। यहाँ देखिए मैलेट मतलब मैलिक एसिड, पायरुवेट मतलब पायरुविक एसिड। तो ये चीज़ें ना आपको क्लियर होना चाहिए, कंफ्यूज नहीं होना आपको बिल्कुल भी, ठीक है। तो यहाँ तक आपने देखा, तो ये आपने देखा ये आपका क्या था, कार्बोक्सिलेशन, ठीक है। अब हम आते हैं अपने रिडक्शन की तरफ। तो रिडक्शन प्रोसेस में क्या होता है कि यहाँ पे ए डी पी प्लस होता है और, और, और जो एन ए डी पी एच होता है ना, ये एनर्जी आपके लाइट रिएक्शन से आती है, ठीक है। लाइट रिएक्शन से जो एनर्जी रिलीज होती है ए डी पी और एन ए डी पी एच, ये इन सभी के साथ में मिल करके बनाता है थ्री जी थ्री पी, यानी कि ग्लिसरिक थ्री फोस्फेट, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट कंपाउंड था, इसे आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए ये रिडक्शन डिवीजन यहाँ पे होता है और उसके बाद फिर जो जी थ्री पी होता है ये कार्बोहाइड्रेट शुगर्स में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब देखिए ये जो आपका जी थ्री पी है, ये ये लाइट एनर्जी जो है, जब इनके साथ जो ए टी पी जो रिलीज होता है लाइट रिएक्शन से, उस लाइट रिएक्शन से निकली हुई ए टी पी जब इस थ्री जी पी के साथ में मिलती है, सॉरी जी थ्री पी के साथ में मिलती है, तो फिर ये जो आर यू बी पी होता है ना, ये वापस रिटर्न कर जाता है साइकिल के अंदर, ठीक है। आर यू बी पी कैसे रिटर्न करता है कि यहाँ पे जी थ्री पी और ये मिल करके ए टी पी मिल करके बनाते हैं आर यू बी पी, ठीक है। अब ये R U B, R U B P दोबारा आ गया, तो इसे दोबारा आना मतलब रीजनरेशन, तो इसलिए स्टेप का नाम दिया गया है रीजनरेशन ऑफ आर यू बी पी, और इसे रीजनरेशन फेज के नाम से भी जानते हैं।
तो G three P plus A T P यहाँ पे मिल करके बनाता है आर यू बी पी, जो कि अब अभी हमने डिस्कस किया, ठीक है। अभी आर यू पी का, आर यू बी पी का प्रोडक्शन हो गया। अब ये साइकिल फिर से कंप्लीट होने के लिए तैयार है, यानी कि वापस से एटमॉस्फेरिक कार्बन डाइऑक्साइड RuBP के साथ में मिक्स होता। तो इस तरीके से आपकी सी थ्री साइकिल कंप्लीट होती है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट स्टेप्स थे हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए। चलिए अब कंपाउंड देखा जाए तो पहले स्टेप में आप देख ही सकते हैं, पहले स्टेप में आपका कंपाउंड क्या है, आर यू बी पी, ठीक है। आर यू बी पी जो कि एक थ्री कार्बन कंपाउंड है, इसके साथ में पांच कार्बन ऑन, पांच कार्बन और मिक्स हो जाते हैं, ठीक है। और उसके बाद बनता है सिक्स मॉलिक्यूल ऑफ पीजीए, ठीक है। उसके बाद सिक्स मॉलिक्यूल जो होता है थ्री कार्बन के साथ में मिक्स होता है, तो उसके बाद six molecule of D P G A बनता है। और जब यही थ्री कार्बन के साथ में फिर से मिक्स होता है तो ये बता, बनाता है six molecule of, six molecule of G three P, ठीक है। तो ये साइकिल पूरी आप सभी के सामने क्लियरली दी हुई है, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। अगला देखिए, ये भी आपका ball ball and stick model जो होता है उसके थ्रू ये जो साइकिल है वो समझाई हुई है। तो अगर आपको यहाँ से कोई भी साइकिल आपको अगर क्लियरली समझ में आ रही है तो आपको कॉन्सेप्ट समझने से मतलब है, अगर आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो दो दो सेकेंड का टाइम आप सभी के लिए, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए यहाँ से, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं नेक्स्ट साइकिल जो है सी फोर साइकिल, जिसे कहा जाता है हैच एंड स्लैक पाथवे, ठीक है। तो सी फोर साइकिल यहाँ पे जिसे क्रैन्स एनाटॉमी कहा जाता है या फिर हैच एंड स्लैक पाथवे कहा जाता है, ठीक है। तो हैच एंड स्लैक पाथवे जो होता है ये होता कहाँ पे, इस पर ध्यान दीजिएगा। तो दो टाइप की सेल्स होती है जिसके अंदर आपकी ये जो लाइफ साइकिल, ये जो साइकिल है कंप्लीट करती है, ठीक है। पहली जो सेल है यहाँ पे वो है मेसोफिल सेल और दूसरी आपकी बंडल शीथ सेल्स। तो दो टाइप की सेल के अंदर ये हैच एंड स्लैक पाथवे या सी फोर साइकिल या जो क्रैन्स एनाटॉमी है कंप्लीट होती है, ठीक है। अब आपसे पूछा जाए कि मेसोफिल सेल और बंडल शीथ होती कहाँ पे है, तो ये पाई जाती है लीफ के अंदर। तो लीफ के अंदर यहाँ पे दो टाइप की सेल्स पाई जाती है, पहली है मेसोफिल सेल और दूसरी है बंडल शीथ सेल, ठीक। इन्हीं के अंदर क्या होती है सी फोर साइकिल। अच्छा, सेकेंड थिंग इज इम्पॉर्टेंट कि मोस्टली ये जो आपकी है वो मोनोकॉट प्लांट्स में देखी जाती है। मोस्टली ऐसा एक्सेप्शन में आप देख सकते हैं कि डाइकॉट प्लांट्स में देखा जाता है, पर बेसिकली ये जो साइकिल है वो सभी मोनोकॉट प्लांट्स में देखी जाती है, ठीक है। मोनोकॉट प्लांट्स के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक, कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। तो ये क्वेश्चन आप सभी के लिए। चलिए अब साइकिल में आगे की तरफ बढ़ते हैं। तो यहाँ देखिए जो इम्पोर्टेंट टर्म्स होते हैं, इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज होती है, इनको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। पहली चीज़ आपको ध्यान रखना है इस साइकिल के रिगार्डिंग कि अकरेंस कहाँ पे है इनकी, तो ये मेसोफिल सेल और बंडल शीथ के अंदर होती है। दूसरी चीज़ एंजाइम्स कौन से रिस्पॉन्सिबल होते हैं यहाँ पे, तो पहला जो एंजाइम होता है वो होता है पेपकेज, ठीक है। कौन सा एंजाइम है, पेपकेज। तो ये होता है पेपकेज एंजाइम जिसे कहा जाता है।
पीईपी कार्बोक्सिलेज एंजाइम, ठीक है, इसको शॉर्ट में आप पैपकेज बोलेंगे, ठीक है। दूसरी चीज़ कि बंडल शीथ सेल के अंदर जो कितना कॉन्सेंट्रेशन होता है CO2 का, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड का, इसके ऊपर डिपेंड करता है कि रुबिस्को एंजाइम बाइंड करेगा CO2 के साथ या नहीं। अगर थोड़ा भी कंसंट्रेशन कम होता है CO2 का तो यहाँ जो रुबिस्को एंजाइम है वो बाइंड नहीं कर पाता, ठीक है, CO2 के साथ। तो यहाँ कंसंट्रेशन ग्रेडियंट भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इस पूरी साइकिल के लिए, ठीक है। दूसरी चीज़ कि ये जो आपका साइकिल है ये क्या है, एनर्जी वेस्टिंग प्रोसेस, यानी कि यहाँ पे ये एनर्जी का एक्सपेंसिव प्रोसेस है क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा है जो एटीपी है वो यूटिलाइज होते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये आप सभी के लिए। चलिए अब एक एक स्टेप में इन चीज़ों को समझते हैं। अब ये देखिए दो स्टेप्स में होता है। सबसे पहला आपका है क्या है, मेसोफिल सेल्स, ठीक है, और दूसरा बंडल शीथ सेल्स। अब वो स्टेप्स की हम बात करेंगे जिन स्टेप्स के थ्रू ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट होता है। सबसे पहला आपका फिक्सेशन, दूसरा है आपका ट्रांसपोर्ट, तीसरा है आपका डीकार्बोक्सिलेशन, तीसरा है आपका ट्रांसपोर्ट और चौथा है आपका रीजनरेशन, ठीक है। तो इस इस तरीके से आप छोटे छोटे स्टेप्स में देखेंगे साइकिल को कंप्लीट होते हुए, ठीक है। सबसे पहले देखिए तो सबसे पहले स्टेप में क्या होता है कि पीईपी, ठीक है, पीईपी क्या है आपका, फॉस्फोफिनोल पायरुवेट, ठीक है। ये क्या है आपका, पीईपी आपका क्या है, थ्री कार्बन कंपाउंड, ठीक है, ठीक है। थ्री कार्बन कंपाउंड जब एटमॉस्फेरिक CO2 के साथ में आ, मिलता है, एक कार्बन और आ जाता है, तब तब ये क्या करता है, बनाता है फोर कार्बन कंपाउंड, जिसका नाम क्या है यहाँ पे, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, यानी कि OAA, ठीक है। तो पहला स्टेप था फिक्सेशन का, फिक्सेशन जिसमें हमने अभी बताया एटमॉस्फेरिक CO2 जो होता है ये आ, ये पायरो फॉस्फोफिनोल पायरुवेट के साथ मिक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पे three carbon plus one carbon CO2 का ये मिलके फोर कार्बन कंपाउंड बनाते हैं, जिसका नाम होता है ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है। तो यहाँ बनता है आपका ऑक्सैलो एसिटिक एसिड, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, यहाँ पर हमने बात करी कि यहाँ पे आपका क्या बन रहा है, ये देखिए सी फोर लिखा है ना, कार्बन फोर एसिड, तो यहाँ पे आपका सी फोर एसिड बना। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है कि अब डीकार्बोक्सिलेशन होता है। डीकार्बोक्सिलेशन मतलब कि अभी तक आपने ये जो प्रोसेस देखा ना यहाँ तक, ठीक, ये आपका कहाँ पे हुआ था, मेसोफिल सेल्स के अंदर। अब हम आते हैं बंडल शीथ के अंदर, ठीक है। तो बंडल शीथ के अंदर क्या होता है कि ये जो एसिड होती है आगे चल करके इसमें से कुछ कार्बन के जो कार्बन डाइऑक्साइड के कुछ पार्ट, कुछ सेक्शंस जो होते हैं, कुछ कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो बाहर निकल जाती है और निकल करके कहाँ चली जाएगी, सी थ्री साइकिल में, ठीक। तो यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड निकल के कहाँ चली जाती है, सी थ्री साइकिल में, ठीक है। ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था। नेक्स्ट नेक्स्ट साइकिल में आप क्या देखेंगे कि नेक्स्ट साइकिल में जब सी सी ओ सी ओ टू जब निकल जाता है तो अब ये क्या होता है, पायरुवेट बनाता है, ठीक है। पायरुवेट मतलब पायरुविक एसिड बनाता है और यही पायरुविक एसिड आगे चल करके जब यही पायरुविक एसिड दोबारा ट्रांसफ़र होकर के बनाता है फोस्फोफिनॉल पायरुवेट, ठीक है। तो इसलिए आपने कहा इसको रीजनरेशन फेज। रीजनरेशन क्यों? क्योंकि यहाँ से जो पीईपी हमने देखा था जो बदलते बदलते मैलेट से मैलेट से बदल करके सी ओ टू के साथ मिलके पायरुवेट बना, पायरुवेट के बाद से फिर से ये जब फोस्फोफिनॉल पायरुवेट यानी कि पीईपी में कन्वर्ट हो गया तो रीजनरेशन हुआ, यानी कि पीईपी का रीजनरेशन यहाँ पे आपको नज़र आएगा, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। चलिए अब इतना साइकिल जो था क्रैम्स एनाटॉमी आपको समझ आया होगा। चलिए अब इम्पोर्टेंट जो है, अब देखिए हमारे दूसरे सेक्शन पे आते हैं और ये सेक्शन इतना इंपॉर्टेंट है आपकी tgt और पीजीटी के लिए। अगर आप tgt पीजीटी ही नहीं, अगर आप किसी भी एग्जाम में अपीयर होते हैं, चाहे आपका KVS का हो, आपका DSSSB का हो, NVS का हो, यहाँ तक अगर आप जी GIC और LT grade की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वहाँ पे भी आपका ये टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ से हर साल हर साल आप कोई ना कोई क्वेश्चन देखेंगे। आप 2016 का भी पेपर उठा के देख लीजिए, वहाँ पर भी आपको इस सेक्शन से मिलते ही मिलते हैं पक्का क्वेश्चन, ठीक है। तो इस चीज़ को कभी भी स्किप मत कीजिएगा। जितने भी टाइप के हम यहाँ पे एग बता रहे हैं ना, उन सभी को आराम से बैठ के इत्मीनान से वीडियो देखिए, पॉज करके देखिए, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा है दोबारा से रिवाइंड करके देखिए, लेकिन हाँ वीडियो का ये सेक्शन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी आप क्वेश्चन 2016 में बना था, अब जो आपका पेपर 2016 का तो हो गया अभी, ठीक है। अब जो आने वाला पेपर है आपका 2021 का, इसमें भी आप क्वेश्चन यहाँ से देखेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन, ठीक है। चलिए तो बात करते हैं तो बात करते हैं हम यहाँ पे types of egg की, यानी कि टाइप ऑफ एग योक के बेसिस पे, देखिए सॉरी types of egg कितने सारे होते हैं, ठीक है। तो इसे कैटेगराइज किया गया है साइंटिस्ट के द्वारा दो पार्ट्स में, ठीक है। एग कितने टाइप्स के होते हैं, इन्हें कैटेगराइज किया है दो पार्ट्स में। सबसे पहला यहाँ पे आपके देखिए on the basis of amount of yolk, यानी कि एग के अंदर कितना अमाउंट है इसके बेसिस पे जो एग है उन्हें तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया है। और दूसरा आपका on the basis of distribution of egg, यानी कि एग के डिस्ट्रीब्यूशन के बेसिस पे एग कितने टाइप्स के होते हैं इन्हें भी तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले कैटेगराइजेशन के बा, के बारे में, यानी कि on the basis of amount of yolk, यानी कि योक के बेसिस पे किस तरीके से एग कैटेगराइज किया गया है इस पर हम बात कर रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं कि सबसे पहले जो है साइंटिस्ट ने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था अमाउंट ऑफ योक के बेसिस पे। सबसे पहला आपका एलिशीथल, जिसे माइक्रोलेसिथल और ओलिगोलेसिथल के नाम से भी जाना जाता है। दूसरा है आपका मीजोलेसिथल, ठीक है, और लास्ट है आपका पॉलीलेसिथल, ठीक। बहुत ही सिंपल सा कैटेगराइजेशन है, नाम से ही पता चल जाएगा आपको। पहला है एलिशीथल, माइक्रोलेसिथल या फिर ओलिगोलेसिथल। इसमें क्या होता है कि जो अमाउंट का योग होता है ना, किसी भी ऑर्गेनिज्म के एग के अंदर ये बहुत ही छोटा सा होता है, ठीक है, यानी आपका एग इतना बड़ा सा था, योक, योक इतना पिद्दी सा होगा, या फिर इसके अंदर एग होगा ही नहीं, एब्सेंट होगा। तो ये आपका क्या कहलाता है, एलिशीथल, माइक्रोलिशीथल और ओलिगोशीथल। तीनों नाम आपको याद रखने हैं, ऐसा नहीं कि आपने एलिशीथल याद किया ये मतलब एब्सेंट तो आपको याद आ गया, ठीक है। लेशीथल मतलब होता है कि एग योक, योक, ठीक है, प्रेजेंस ऑफ एग योक। अगला देखिए माइक्रोलिशीथल, माइक्रो मीन्स होता है छोटा योक, ठीक है, या तो बहुत छोटा हो या तो हो ही नहीं, ठीक है। ओलिगोलिशीथल मीन्स होता है कि फॉल्स, ठीक है। तो अब देखिए चारों यहाँ पे आपने देखे, सॉरी तीनों आपने यहाँ पे देखे कैटेगराइजेशन, ठीक है। अब देखिए क्या करना है, ये एग्जाम्पल याद कर लीजिए कि ऐसा कौन सा एग होता है जिसके अंदर एग नहीं पाया जाता या तो बहुत छोटे साइज में होता है। तो सबसे पहला एग्जाम्पल है आपका सी अर्चिन, ठीक है, दूसरा है एम्फिऑक्सस, तीसरा है ट्यूनिकेट्स और चौथा है आपका यूथीरियन एग। इन सभी के अंदर ये जो एग होते हैं सी अर्चिन के, एम्फिऑक्सस के, ट्यूनिकेट्स के और यूथीरियन एग के, इन सभी के अंदर जो एग योक होता है एब्सेंट होता है, ठीक है, या फिर प्रेजेंट होता है तो बहुत ही छोटे अमाउंट में, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि sea urchins have which kind of egg, तो आपको याद रखना है एलिशीथल, माइक्रोलिशीथल, ओलिगोलिशीथल, ठीक है। आपसे पूछा जाए कि यूथेरियन एग कैसा होता है, तो ओलिगोलिशीथल होता है, माइक्रोलिशीथल और एलिशीथल, ठीक है। आपको याद रखना है सारे एग्जाम्पल्स बेहद ही इंपॉर्टेंट हैं। अच्छा, दूसरा आपका देखिए, <clears throat> दूसरा आपका माइक्रोलिशीथल, तो इसमें क्या होता है, माइक्रोलिशीथल मतलब इस टाइप के एग में जो अमाउंट ऑफ एग होता है ना वो मीडियम होता है या मॉडरेट होता है, यानी या तो बिल्कुल, बिल्कुल छोटा सा ही एग होगा इसमें, ठीक है, आ, छोटा सा मतलब एग चाहे एग का साइज चाहे आपका जितना भी हो, बड़ा एक बड़ा एग है या छोटा एग है, इट डजेंट मैटर। यहाँ पे जो एग का योक होगा ना वो मीडियम अमाउंट में होगा, मीडियम साइज़ का होगा, मॉडरेट साइज़ का होगा, ठीक है। अभी आपने एलिशीथल में देखा था कि कैसा एग योक है यहाँ पे, आ, यहाँ पे जो एग योक है ये आपका आ, या तो एब्सेंट है या तो है ही नहीं। माइक्रोलिशीथल में क्या है, एग योक प्रेजेंट है लेकिन मीडियम साइज़ का है, मॉडरेट साइज़ का है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल्स में देख लीजिए तो माइक्रो मीजोलिसीथल, सॉरी, चलिए अब सेकंड टाइप के एग पे आते हैं, तो that is mesolecithal. Meso means होता है मिडल, ठीक है। तो ऐसा योग देखिए नाम से ही क्लियर क्लियर है हर चीज़। यहाँ पे एलिशीथल है ना, मतलब एब्सेंट है, मीजोलिशीथल मतलब मीडियम साइज़ का। तो ऐसा एग जिसके, जिसके एग जो होता है वो मीडियम साइज़ का होता है ना, ये मॉडरेट साइज़ का होता है, उसे कहा जाता है मीजोलिसीथल एग, ठीक है। एग्जाम्पल में इसका देखिए एम्फीबियंस आते हैं, जितने भी एम्फीबियंस हैं जैसे कि आपका फ्रॉग है, ठीक है, और आपका क्रोकोडाइल है, इन सभी के जो एग होते हैं ना वो सभी मीजोलिसीथल होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए आपसे किसी भी ऑर्गेनिज्म का एग का पूछा जाए, मान लीजिए आपसे पूछा जा रहा है आपसे पूछा जा रहा है क्रोकोडाइल के एग के बारे में कि क्रोकोडाइल का एग जो होता है वो कैसा होता है, ठीक है। आपसे पूछा जा रहा है एनाकोंडा स्नेक के बारे में, आपसे पूछा जा रहा है कि फ्रॉग के एग के बारे में, तो कैसा होता है इनका एग, मीजोलिशिथल होता है। क्यों? क्योंकि इसमें जो अमाउंट होता है एग का, सॉरी यहाँ पे जो योक का अमाउंट होता है ना, दैट इज़ ऑफ मीडियम और मॉडरेट साइज, ठीक है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। एग्जाम्पल्स में देख लीजिए, amphibians, dipnoid shells, dipnoid fishes, next है आपका लंग फिशेस और पेट्रामाइजोन, ठीक है। पेट्रामाइजोन के बारे में पूछा जाता है, एम्फीबियन एग्स के बारे में पूछा जाता है। तो amphibian eggs, dipnoid fishes, lung fishes, इन सभी के अंदर जो एग होता है ना वो होता है मीजोलिशिथल, ठीक है। हमने यहाँ पे ब्रॉड एरिया लिया है आपके एग्जाम्पल्स का, ठीक है। अगर हम एक एक आपको समझाने लगे कि आपका जो ये फ्रॉग होता है इसके अंदर ऐसा एग होता है, ठीक है, स्नेक्स के अंदर ऐसा एग होता है, तो काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। इसलिए मैं एक ब्रॉडर सेंस में एग्जाम्पल आप सभी को डिलीवर किया, दैट इज़ एम्फीबियन, ठीक है। लंग फिशेज, पेट्रोमाइजोन, तो इन सभी में कैसा एग पाया जाता है, मीजोलिसिथल। अब देखिए थर्ड काइंड ऑफ एग क्या है, तो पॉलीलिसिथल कहा जाता है इसे, या फिर मैक्रोलिसिथल कहा जाता है, या फिर मेगालिसिथल कहा जाता है, ठीक है। क्यों कहा जाता है, दो चीज़ें हैं। पहली बात, एग का जो यहाँ पे कंटेंट है ना वो काफ़ी लार्ज होता है। यहाँ पे एग योक आपको काफ़ी बड़ा नज़र आएगा, मतलब इतना बड़ा आपका एग है तो इतना बड़ा सा आपको योक नज़र आएगा, ठीक है। मीजोलिसिथल में क्या था, जैसा साइज़ है एग का उस हिसाब से एग योक था, ठीक है। एलिसिथल में क्या था, ये आपका एग है या तो बहुत छोटा सा प्रेजेंट है या है ही नहीं, ठीक है, योक है ही नहीं। तो ये तीनों आपने कंडीशंस देखी एग की, ठीक है। अब देखिए लास्ट वाले पे बात करते हैं, पॉलीलिसिथल, मैक्रोलिसिथल और मेगालिसिथल। मैक्रो मतलब भी बड़ा होता है, मेगा मतलब भी बड़ा होता है, पॉली मतलब भी होता है बहुत सारा, ठीक। तो सिंपल वर्ड में एक ही कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको डिलीवर करना है कि जो अमाउंट ऑफ योग होता है या जो जो कंटेंट होता है ना काफ़ी लार्जर होता है, ठीक है। एग्जाम्पल में इसके देख लीजिए तो पॉलीलिसिथल, मैक्रोलिसिथल और मेगालिसिथल टाइप के एग जिनमें पाए जाते हैं उसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है प्रोटोथीरियन मैमल्स, ठीक है, और इंसेक्ट और एनिलिड्स और रेप्टाइल्स। तो इन सभी के अंदर रेप्टाइल्स में आपके रेप्टाइल्स में आपके रेंगने वाले जीव जैसे कि आपकी छिपकली आ जाती है, ठीक है, सैलामेंडर्स आ जाते हैं, तो काफ़ी सारे जीव आ जाते हैं आपके, स्नेक्स भी इसी में आ जाते हैं, ठीक है। तो ये सभी, अब आप कहेंगे मैं मैं मेसोलिसिथल में हमने क्या स्नेक का नाम लिया था, एनाकोंडा का, तो गाइज हमने उस टाइम आपको ये नहीं कहा था कि किस टाइप का एग पूछा जाता है, हमने सिर्फ देखिए कॉन्सेप्ट को क्लियरली समझिएगा, ठीक है। अगर आ, हमने बात की थी कि आपसे इस टाइप का क्वेश्चन पूछ सकता है कि स्नेक का जो है वो एग कैसा होता है, ठीक है। चलिए अब ये रेप्टाइल्स की बात करते हैं, तो रेप्टाइल्स ब्रॉडर सेंस में यूज़ होता है, स्नेक्स के लिए भी यूज़ होता है, लिजर्ड्स के लिए भी यूज़ होता है, सैलामेंडर्स के लिए भी यूज़ होता है, तो काफ़ी एक ब्रॉडर टर्म आप यहाँ पर देखेंगे, ठीक है।
अब देखिए स्क्रीन पे जो एग्जाम्पल्स आप देख रहे हैं, जिनमें एग्जाम्पल है एलिशिथल एग का, मियोलिशिथल एग का, मीजोलिशिथल एग और पॉलीलिशिथल एग। तो यहाँ पे चारों टाइप्स के एग योक आप देख सकते हैं। क्लियरली डिफरेंस आपको नज़र आ रहा है। पहला, जिनमें एग योक बहुत ही कम क्वांटिटी में रहता है, दैट इज़ ये, ठीक है। मीसोलिशिथल ये आपका एग योक है, ये देखिए ये वाला हिस्सा, ठीक है। यहाँ पर देखिए एग योक कैसा है आपका, बहुत कम है। यहाँ पर आप देख रहे हैं थर्ड वाले पोर्शन में, तो यहाँ पे आप देखेंगे यहाँ पर आपके जो एग योक है काफ़ी ज़्यादा है। ये देखिए, ये जो पूरा सेक्शन आप देख रहे हैं दैट इज़ एग योक। अब यहाँ पे आपने क्लियरली डिफरेंस को समझा कि एग के योक के साइज़ के बेसिस पे किस तरीके से एग को डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे एग की जो डिस्ट्रीब्यूट है वो किया गया है। अब देखिए किस तरीके से एग को कैटेगराइज किया गया है on the basis of position of egg, यानी कि जो एग के अंदर जो योक की डिस्ट्रीब्यूशन है इसके बेसिस पे एग को कितने टाइप्स में डिवाइड किया गया है, तो इसे टोटल थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है। सबसे पहले आपका आइसोलेसिथल, जिसे होमोलेसिथल के नाम से भी जाना जाता है, दूसरा आपका टीलोलेसिथल, ठीक है, और तीसरा आपका सेंट्रोलेसिथल, ठीक। अब सबसे पहले के बारे में बात करते हैं आइसोलेसिथल और होमोलेसिथल, ठीक है। इसमें क्या होता है कि एग जो होता है ना वो सॉरी जो योक होता है वो इवनली और इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है पूरे एग के अंदर, ठीक है। तो ये आपका कहलाता है ये आपका कहलाता है आइसोलेसिथल एग, ठीक है, जिनमें आपका आता है जो भी हमने टाइप्स पढ़े थे ना उन सभी का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा होता है आपका आइसोलेसिथल, यानी कि जो एग होता है ना वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है पूरे एग में, सॉरी जो योक होता है ना वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है पूरे एग के अंदर, ठीक है। थोड़ा सा जो वर्ड्स इधर उधर हो जा रहे हैं तो आई होप आप प्लीज़ माइंड मत कीजिएगा, थोड़ा सा ऐसा हो जाता है, ह्यूमन नेचर है ना, तो ऐसा हो जाता है, तो प्लीज़ डोंट माइंड। चलिए एक बार फिर से स्टेटमेंट को रिपीट करते हैं कि आइसोलिसिथल मतलब होमोलिसिथल एग का मतलब होता है कि एग जो जो योक होता है ना, योक जो होता है इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है पूरे एग के अंदर, ठीक है। दूसरा देखिए इसके एग्जांपल्स में देखिए क्या आता है। अभी हमने जितने टाइप्स के एग पढ़े थे पढ़े थे ना, जिनमें आता है सबसे फर्स्ट फर्स्ट में हमने पढ़ा था एलिसिथल, उसका दूसरा नाम था माइक्रोलिसिथल और तीसरे में पढ़ा था ओलिगोलिसिथल। ये सभी एग्जाम्पल है किसके, होमोलिसिथल और आइसोलिसिथल एग के, ठीक है। दूसरा देखिए टेलियोलिसिथल, तो इस एग का क्या मतलब है कि इस एग के अंदर जो योक होता है ना वो सिर्फ एक पोल पे पाया जाता है, ठीक है। एक पोल है, मान लीजिए ये आपका एग है और ये आपका पोल है, तो इस पोल के पास ही जो है ना एग योक पाया जाएगा, ठीक है। टीलो मतलब होता है टर्मिनल, तो ये आपका टर्मिनल पोर्शन है ना यहीं पे पाया जाता है, तो ये आपका टीलोलिसिथल हो गया, ठीक है। अब ये अब देखिए यहाँ पे जो एग है ना वो दो ऑपोजिट पोल्स में डिवाइडेड होते हैं, जो कि हमने अभी डिस्कस किया। इसके एक पोल होता है एनिमल पोल, इसे आप कहेंगे एनिमल पोल, ठीक है। और जो दूसरा साइड आप यहाँ पे देख रहे हैं वह आपका वेजिटल पोल, ठीक है। एक होता है एनिमल और दूसरा होता है वेजिटल पोल, ठीक है। तो टेलोसिथल टाइप्स में जो एग योक होता है ना ये हमेशा वेजिटल पोल पे प्रेजेंट होता है, ठीक है।
चलिए, तो इसको आप ऐसे मान लीजिए ये आपका क्या है, वेजिटल पोल है, ठीक है। और एग योक कहाँ पे प्रेजेंट है आपके वेजिटल पोल के ऊपर, ठीक है। और ये जो अदर एंड होता है ना, ये फ्री होता है। तो ये आपका क्या कहलाएगा, आपका कहलाएगा टेलोलिशिथल पोल, यानी कि टर्मिनल पोजीशन पे एग का पाई, एग योक का पाया जाना, ठीक है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है जितने भी एम्फीबियंस दिख रहे हैं, जिनमें सैलामेंडर आता है, स्नेक आता है, लिजर्ड्स आती हैं, क्रोकोडाइल्स आते हैं, ठीक है, ये सभी किस में आते हैं, एम्फीबियंस में आते हैं। उनका एग कैसा होता है, टेलियोलिशिथल आता है। एग्जाम्स, एग्जाम्पल्स में देखिए बहुत सारे एग्जाम्पल्स आएंगे। On the basis of yolk distribution पूछा जाए तो आपको ये सारे बताने हैं। On the basis of size of yolk आए तो फिर आपको पिछले वाले बताने जो हमने अभी देखा, ठीक है। अगला एग्जाम्पल, सॉरी अगला टाइप देखिएगा, सेंट्रोलिशिथल एग। तो एग योक जब, एग योक जब प्रेजेंट होता है सेंट्रल पार्ट में किसी एग के, तो ये कहलाता है आपका सेंट्रोलिशिथल एग। नाम से ही क्लियर है, सेंट्रल पोजीशन पे प्रेजेंट होना एग के, ठीक है। तो योक जब सेंट्रल पोजीशन में प्रेजेंट होता है साइटोप्लाज्म के, तो इस टाइप के एग को हम सेंट्रोलिशिथल एग बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ जो एग योक होता है एक सुपरफिशियल लेयर के द्वारा कवर्ड होता है, और ये आपका बेस्ट एग्जांपल है आपका इंसेक्ट। जितने भी इंसेक्ट होते हैं ना, वो सभी, उन सभी का जो एग होता है वो सेंट्रो, सेंट्रोलिशिथल एग माना जाता है, ठीक है। तो देखिए एक बार फिर से रिवाइज कर लीजिएगा कि सॉरी, ये जो एग है आपका, ठीक है, on the basis of egg yolk, यहाँ अमाउंट जो अमाउंट ऑफ योक के बेसिस पे एग को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एलिशिथल, माइक्रोलिशिथल और ओलिगोलिशिथल। ये सिर्फ एक है। दूसरा देखिए, ये पहला आपका डिवीजन है, दूसरा है मीजोलिशिथल, ठीक है, तीसरा है पॉलीलिशिथल। एलिशिथल में क्या होता है, एग योक बहुत छोटा होता है या तो बिल्कुल प्रेजेंट ही नहीं होता, एब्सेंट होता है। मीजोलिशिथल में जो अमाउंट ऑफ योक होता है वो मीडियम होता है, मॉडरेट होता है, और इसके एग्जाम्पल्स में आते हैं एम्फीबियंस, डिफनॉय फिशेस और लंग फिशेस और पेट्रामाइजॉन, ठीक है। एलिशिथल एग के एग्जाम्पल है सी अर्चिन, एम्फिऑक्सस, ट्यूनिकेट्स और यूथेरियन एग। पॉलीशिथल का देख लीजिए, जब अमाउंट ऑफ योक जो होता है ना वो काफ़ी लार्जर होता है, जो योक का कंटेंट है वो काफ़ी लार्जर होता है ना, तो ये आपका पॉलीशीथल कहलाता है। इसके एग्जाम्पल्स में आ जाता है प्रोटोथीरियन मैमल्स, इंसेक्ट, एनिलिड और रेप्टाइल्स, ठीक है। अगला देखिए, on the basis of distribution of egg, तो यहाँ पे एग का योक का जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके बेसिस पे तीन टाइप्स में एग को डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। सबसे पहला है, सॉरी कैटेगराइज किया गया, कैटेगराइज किया गया, तो सबसे पहला आपका आइसोलिशिथल, जिसे होमोलिशिथल के नाम से जानते हैं। इसमें एग योक जो होता है ना, पूरे एग में, पूरे एग के साइटोप्लाज्म में इक्वली और इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होता है, जिसका एग्जाम्पल होता है एलिशिथल, माइक्रोलिशिथल और ओलिगोलिशिथल एग, ठीक है। टीलोलिशिथल क्या होता है कि एग का जो टर्मिनल होता है ना, एक एनिमल पोल होता है, एक वेजिटेटिव पोल होता है, तो वेजाइटल पोल के ऊपर जो एग योक का प्रेजेंट होता है ना, इस टाइप के एग को बोला जाता है टेलियोलिशिथल एग, और इसका एग्जाम्पल है एम्फीबियंस एग। जितने भी एम्फीबियंस होते हैं ना, उनका एग कैसा होता है, टेलियोलिशिथल एग, ठीक।
तीसरा है सेंट्रोलिशिथल, तो जो एग योक जो होता है बिल्कुल सेंट्रल एरिया में प्रेजेंट होता है, तो इसे सेंट्रोलिशिथल एग बोला जाता है, ठीक है। इसके एग्जाम्पल में आपका आता है साइटो, इसका एग्जाम्पल में आता है आपका इंसेक्ट। जितने भी इंसेक्ट्स होते हैं ना सबका एग कैसा होता है, सेंट्रोलिशिथल, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल था आप सभी के लिए। चलिए अगला देखें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है ना उसको हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो होगी हमारी, ठीक है, उसमें हम और ज़्यादा कंटेंट लेकर आएंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन आंसर के सेक्शन की तरफ, ठीक है। तो आज हमने एक और इम्पॉर्टेंट सेक्शन लिया है जिसे हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। ये वो कंटेंट था जो कि आपने डिमांड करी थी हमारे कन-, हमारे कमेंट बॉक्स में कि मैम जो एग के टाइप्स हैं इनके ऊपर एक वीडियो लेकर आइएगा। तो बिल्कुल हम वीडियो आप सभी के लिए लेकर आए थे। और इसके अलावा जो आपने जितने भी कमेंट पूछे हैं, ठीक है, जिनमें आपका, अ, प्लांट फिजियोलॉजी आता है, तो प्लांट फिजियोलॉजी को भी हम आगे चल करके डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अभी चलते हैं प्रश्न उत्तरों की श्रृंखला के ऊपर। तो दोस्तों अब आपकी स्क्रीन पे जो आप कंटेंट देख रहे हैं that is viruses. तो वायरस आपका वो, अ, कंटेंट है जो कि बहुत बार पूछा जा चुका है। आप किसी भी अपने किसी भी साल का tgt का, pgt का, GIC का या फिर LT grade का या फिर B.SC एमएससी का पेपर उठा के देख लीजिए, वायरसेस का क्वेश्चन वहाँ से 101% पूछा ही जाता है, ठीक है। तो इस, इस सेक्शन को आपको मिस बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि कंटेंट से लेकर के क्वेश्चन की जितनी भी सीरीज थी हमने उन सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे मेंशन किया है, ठीक है। तो आज का वायरस का जो कंटेंट है इसे भी हमने करीबन कई सारे पार्ट्स में डिवाइड किया है। तो अभी जो हमारा पहला सेक्शन है that is virus containing double stranded DNA, ठीक है। चलिए तो आज की पहली, अ, जो हमारे क्वेश्चन आंसर की सीरीज है, पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है what is the shape of, shape of nucleoid of pox virus. आपसे पूछा जा रहा है कि जो पॉक्स वायरस होती है उसकी संरचना कैसी होती है। तो चारों टाइप, अ, के आप, सॉरी, चारों ऑप्शंस के वो एक बार एक नज़र देखिएगा। ऑप्शन नंबर 1 है आपका सर्कुलर, ऑप्शन नंबर बी है आपका brick shaped, option number C है इरेगुलर, ऑप्शन नंबर डी है आपका डम्बल शेप्ड। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D, यानी कि पॉक्स वायरस का जो न्यूक्लियोइड होता है वो डम्बल शेप्ड होता है। डम्बल मतलब इस प्रकार का, जो डम्बल्स उठाते हैं ना इस टाइप का वो होता है। थोड़ा सा शेप डिफॉर्म हो गया है <laughs> लेकिन जो आप जाते हैं ना जिम वगैरह में तो आप इस टाइप का कोई अपरेटस उठाते हैं ना, ऐसा ऐसा ही सिमिलर होता है, तो वो होता है आपका। सॉरी गाइस, डम्बल शेप नहीं बन पा रहा है, लेकिन आप जस्ट इमेजिन कर लीजिए कि किस टाइप का होता है, ठीक है। तो थोड़ा सा कॉमेडी वाले कंडीशन आ गई, but it is okay, I hope you people don't mind. चलिए अब आंसर पे आते हैं ना। uh, देखिए आंसर है हमारा, देखिए आंसर है और आंसर नंबर डी यानी कि डम्बल शेप जो कि हमने भी डिस्कस किया, ठीक है। देखिए पो-, अ, एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में याद रखिए कि पॉक्स वायरस जो होता है डबल स्टैंडर्ड उसके अंदर डीएनए पाया जाता है और प्रोटीन्स के रूप में इसके अंदर पाया जाता है, ठीक है, अ, सॉरी न्यूक्लिक मटेरियल में यहाँ पे देखिए प्रोटीन, लिपिड और डम्बल शेप न्यूक्लियाइड पाया जाता है और जो डबल मेम्ब्रेनस लेयर द्वारा कवर्ड होता है। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आपके पॉक्स वायरस के रिगार्डिंग। 100% इस टाइप के क्वेश्चन आप अपने एग्जामिनेशंस में देखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें।
अगला क्वेश्चन है the fatality rate of variola minor is. Fatality के ये जो टर्म आप देख रहे हैं ना, फैटालिटी रेट, ये क्या होता है? फैटालिटी रेट मतलब होता है, फैटल मीन्स होता है हानिकारक। तो कितना हानिकारक रेट है, कितना हानिकारक हो सकता है वेरियोला माइनर, ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, ये आपके GIC लेवल का क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम सबको एक साथ लेकर के चल रहे हैं, GIC, tgt, PGT, तो इसे भी आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं है कि हमने GIC बोला है तो tgt में नहीं आ सकता, वहाँ पर भी आ सकता है, ठीक है। तो इन पर इक्वली फोकस कीजिएगा। देखिए चारों ऑप्शन आपका, ऑप्शन नंबर वन है आपका ten to thirty percent, option number B है one to five percent, C है आपका एक से तीन परसेंट और लास्ट है आपका साठ टू अस्सी परसेंट, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट आंसर है that is option number C here, ठीक है। यानी कि zero point one to zero point three percent होता है वेरियोला माइनर का फेटालिटी रेट। एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में जानिएगा कि जो वेरियोला माइनर होता है जिसे एल एलेस्ट्रिज एलेस्ट्रीम कहा जाता है, ये लेस वायरुलेंट माना जाता है और इसका फेटालिटी रेट जो होता है 0.1 से लेकर 0.3 परसेंट के करीब में होता है, जो कि बहुत ही कम होता है as compare to variola major, ठीक है। जबकि वेरियोला मेजर जो है ये हाईली हाईली फैटल साबित होता है क्योंकि इसका फेटालिटी रेट इससे इसके कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर थ्री, ये भी आपका कंटेंट बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसे भी आपको कंटेंट की तरह लेकर के चलना है, ठीक है। जहाँ पे भी कंटेंट कंटेंट बेस्ड आपको क्वेश्चन मिलेंगे या ट्रू ट्रू या फॉल्स के, के, के तरह आपको नजर आएंगे। कंटेंट है आपका for diagnosis of small pox viruses demonstration of Negri bodies is carried out. तो क्या ये ये आपका जो कंटेंट दिया हुआ है वो क्या सही है? मतलब स्मॉल पॉक्स वायरस के डायग्नोस के लिए उसे उसका पता लगाने के लिए नेग्री बॉडीज़ का जो है डेमोन्स्ट्रेशन दर्शाना पड़ता है। तो एक तो है आपका ट्रू और दूसरा है फॉल्स। तो देखिएगा यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है that is option number B, ठीक है। आपका जो ऑप्शन नंबर बी है ये ये है फॉल्स, ठीक। इसका मतलब कि स्मॉल पॉक्स वायरस के डायग्नोसिस के लिए लाइट का यूज़, जो लाइट माइक्रोस्कोपी होता है ना उसका यूज़ किया जाता है, जिसके थ्रू इंक्लूजन बॉडीज जिनमें ग्वानरी बॉडी जो होती है उनको स्टेन्ड, इनकी जो स्टेन्ड सेल्स होती है ना इन इनके एक्सट्रैक्शन के थ्रू पता लगाया जाता है कि the person is affected from small pox और नॉट, ठीक है। तो इस तरीके से स्मॉल पॉक्स वायरस का पता लगाया जा सकता है, ठीक है। कौन से मेथड से? तो लाइट माइक्रोस्कोपी के थ्रू। चलिए अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन है आपका question number four, which strain which strain of strain of adenovirus are sorry which strain of adenovirus can cause cancer. तो एडेनोवायरस का वायरस का कौन सा ऐसा स्ट्रेन है जो कि कैंसर के लिए रिस्पॉन्सिबल है? चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका sub group one, option number two है sub group two, option number C है आपका सब ग्रुप थ्री और ऑप्शन नंबर डी है आपका सब ग्रुप फोर। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number D, ठीक है।
एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में याद रखिएगा कि एडिनो वायरस जो होता है, जिन, जिसका सब ग्रुप फोर माना जाता है ना, ये कैंसर और कैंसर और ऑन्कोजेनिक फैक्टर इनके अंदर देखा जाता है, ठीक है। और कैंसर कॉजिंग को ही ऑन्कोजेनिक का कहेंगे, ठीक है। और इन्हें एमिनो डेफिशिएंट एनिमल यानी जो न्यू बोर्न हैमस्टर्स होते हैं ना, इनके यहाँ इनको ईजिली आइडेंटिफाई किया जाता है, ठीक है। चार, अब अब देखिएगा fifth question number five, MDV virus affect which of the following, यानी जो एमडीवी वायरस होता है इन चारों में से किसे अफेक्ट करता है ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका चिकन, ऑप्शन नंबर बी है कैटल, ऑप्शन नंबर सी है आपका ह्यूमन और ऑप्शन नंबर डी है आपका birds. Very important question for your examinations. तो यहाँ पे देखिए एमडी एमडीवी वायरस जो होता है ये किसे अफेक्ट करता है, तो that is your option number one, यानी कि चिकन्स को जनरली अफेक्ट करता है, न्यूली हैच जो चिकन्स होते हैं ना उनको अफेक्ट करता है एमडीवी वायरस। अब एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में याद रखिएगा कि एक एनिमल जिसने हर्पीज हर्पीज वायरस जो होता है ना, ये मैरिक्स डिजीज वायरस यानी कि एमडीवी वायरस होता है ना, जो कि एपिथेलियम ऑफ फेदर फॉलिकल्स जो होते हैं चिकन्स के, उनको अफेक्ट करता है। तो यहीं से उसका जो अटैक है वो स्टार्ट हो जाता है। तो हर्पीज वायरस जिसे कि मैरिक डिजीज वायरस जैसे एमडीवी कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में, ये फेदर जो होती है ना, पंख होते हैं चिकन्स के, उनके एपिथेलियल और एपिथेलियल फॉलिकल के ऊपर, एपिथेलियल जो होता है उसके ऊपर अटैक करते हैं। एपिथेलियल मतलब आउटर लेयर पे फेदर्स की, ठीक। तो एमडी वायरस किसको अफेक्ट करता है, चिकन्स को, इसे आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये भी आपका कॉन्सेप्ट बेस्ड है। क्वेश्चन है आपका H S H S V one has been recognised as the causative agent of disease involving the genital tract. तो यहाँ पे दो ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका ट्रू, ऑप्शन नंबर बी है आपका फॉल्स। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number B, यानी कि एच एस वी वन जो होता है ना, ये रिकॉग्निशन जो पॉजिटिव एजेंट होता है डिजीज़ का, जेनाइटल ट्रैक का, उसके रिकॉग्निशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो आपका जो स्टेटमेंट है यहाँ पे फॉल्स है, ठीक है। अच्छा, तो एच एस वी जो होता है ये ये यूज़फुल होता है जो प्राइमरी और रीअकरेंट डिजीज़ होती है जेनाइटल ट्रैक की, उनको रिकॉग्नाइज करने के लिए, ठीक है। रीअकरिंग मतलब कि अभी ठीक हुआ फिर सही, फिर वापस आ गया, फिर ठीक हुआ फिर वापस आ गया, तो आप इसे रीअकरिंग कहेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला है question number seven, which drug is use for healing genital herpes, यानी कौन सी ड्रग है जिसको यूज़ किया जाता है जेनाइटल हर्पीज को ठीक करने के लिए। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका, ऑप्शन नंबर वन है आपका एसाइक्लोविर, ऑप्शन नंबर बी है आपका पेनिसिलिन, ऑप्शन नंबर सी है आपका एरिथ्रोमाइसिन और ऑप्शन नंबर डी है आपका टेट्रासाइक्लिन। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number A, यानी कि उस ड्रग का, उस दवा का नाम क्या है जो कि जेनाइटल हर्पीज को ठीक करने के लिए इस्तेमाल की जाती है, तो वो होती है एसाइक्लोविर, ठीक है। <clears throat> अब देखिए ट्रॉपिकल एप्लीकेशन जो होती है ड्रग एसाइक्लोविर की, ये बहुत ही शॉर्टर टाइम के लिए, यानी कि जो हीलिंग टाइम होता है ना प्राइमरी जेनाइटल हर्पीज का, वो बहुत ही छोटा सा इफेक्ट दिखाता है, लेकिन <clears throat> जो रिकरेंट फॉर्म होता है उसको ट्रीट करने के लिए एसाइक्लोविर जो होता है वो यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है आपका question number eight, mononucleosis is caused by which of the following virus. यानी कि मोनो मोनोन्यूक्लियोसिस जो डिजीज़ होती है इन चारों वायरसेस में से किसके द्वारा <clears throat> सॉरी किसके द्वारा जो होती है वो फैलती है, या किस कौन इसका कॉज मोनोन्यूक्लियोसिस जो होता है इसका पॉजिटिव एजेंट कौन सा होता है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन नंबर वन देखिएगा V Z V, option number B है H S V, option number C है आपका ई बी वी और ऑप्शन नंबर डी है आपका एच आई वी. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकलता है that is option number C, यानी कि एप्स्टीन बार जो होता है, Epstein Barr virus E B V जो होता है एक पॉजिटिव एजेंट होता है इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस का, ठीक है। और एक सेल्फ लिमिटेड डिजीज़ होती है जो कि कम से कम सत्तर अस्सी परसेंट तक जो पॉपुलेशन होती है ना यहाँ तक इनके कॉजिंग एजेंट के रूप में इसे देखा जाता है। यानी करीबन अस्सी परसेंट जो होती है जितने भी डिजीज़ कॉजिंग जितने भी बीमारी से ग्रसित ग्रसित लोग हैं उनमें से अस्सी परसेंट जो जनसंख्या है ना इसी के कारण देखी जाती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number nine, what is the size of papillo papilloma virus. तो पेपिलोमा वायरस का साइज पूछा जा रहा है, very important for your examination. अगर आप LT grade की प्रिपरेशन कर रहे हैं, पीजीटी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो चलिए इस पर एस्ट्रिक मार्क कर लीजिएगा। चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका thirty N M, option number B है forty five N M, option number C है आपका टू एन एम और ऑप्शन नंबर डी है आपका फिफ्टी फाइव एन एम। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकलता है that is option number D, ठीक है। यानी कि जो पेपिलोमा वायरस होता है इसका साइज क्या होता है फिफ्टी फाइव एन एम के करीब में, ठीक। अब देखिए एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में याद रखिएगा कि पैप पेपेवो वायरस जो होता है इसे दो मेजर ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है। पहला ग्रुप है आपका पेपिलोमा वायरस जिसका साइज करीब से करीबन पचपन नैनोमीटर होता है इसका डायमीटर, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि S V forty causes disease in which animal. S V forty जो होता है ये ये किस बीमारी को किस एनिमल के अंदर है, किस जानवर के अंदर, किस जंतु के अंदर बीमारी पैदा करता है आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका मोंकी, ऑप्शन नंबर बी है आपका रैबिट्स, ऑप्शन नंबर सी है आपका ह्यूमंस और ऑप्शन नंबर डी है आपका कैटल। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number A, यानी कि एस वी फोर्टी जो होता है ना ये मॉन्कीज यानी कि बंदरों के अंदर बीमारी के लिए रिस्पॉन्सिबल फैक्टर होता है और इसे सबसे पहले एक लेटेंट वायरस के रूप में कल्चरिंग करके इसको इसका पता लगाया गया था रेशस मॉन्की के किडनी सेल्स के द्वारा, ठीक है। यानी रेशस मॉन्की जो इन्फेक्टेड था उसके उसके किडनी में से एक सैंपल लेकर के इसका कल्चरिंग कराया गया, तब पता चला कि एस वी फोर्टी नाम का कोई वायरस भी होता है, ठीक है।
चलिए, तो आज की जो इस मतलब पार्ट वन जो था जहाँ पे हमने डबल स्टैंडर्ड वायरसेस के बारे में क्वेश्चन लेकर आए थे, उन सभी से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे हमने यहाँ पे डिस्कस किया। अब हम सेकंड सेक्शन का जो वायरसेस का सेक्शन है उसके ऊपर बढ़ते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड सेक्शन नंबर टू। देखिए, तो सेकंड सेक्शन पे आते हैं। सेकंड सेक्शन हमारा वायरसेस का, जहाँ पर हम बात करने वाले हैं वायरसेस और उनके द्वारा फैलने वाली बीमारियों के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली स्ट्रक्चर और बीमारियों के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। तो चलिए सेकंड सेक्शन का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, the living characteristic of viruses is, यानी कि लिविंग जो वायरसेस होते हैं उनके अंदर जीवित जो फीचर्स होते हैं जीवित रहने के, वो क्या है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका एबिलिटी टू मल्टीप्लाई, यानी कि विभाजित होने की क्षमता। ऑप्शन नंबर बी है ability to undergo mutation. Third है आपका एबिलिटी टू क्रिस्टलाइज और ऑप्शन नंबर डी है आपका ability to cause disease in the host. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर है that is option number C. यानी कि देखिए ये सारे गुण, यानी कि डिवाइड होने की, म्यूटेशन होने की और डिजीज कॉजिंग की ये सारी एबिलिटीज़ लिविंग के अंदर पाई जाती है। लेकिन क्रिस्टलाइज होने की जो कैरेक्टरिस्टिक है ये किसके अंदर पाई जाती है, नॉन लिविंग एनिमल्स के अंदर, ठीक है। दूसरी चीज़ कि क्रिस्टलाइज्ड फॉर्म में सबसे पहले वायरसेस को किसने निकाला था, ये क्वेश्चन हमारा आपके लिए, जो ऑलरेडी हम अपनी प्रीवियस क्वेश्चन आंसर की जब हम सीरीज डिस्कस कर रहे थे तब हमने डिस्कस की थी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है देखिए, the viruses contain both DNA and RNA, ठीक है। आपको ऐसे वायरस का नाम बताना है जिसके अंदर डीएनए और आरएनए दोनों पाया जाता है। बहुत ही रेयर, क्या रेयरेस्ट कंडीशन है, कोई भी ऐसा वायरस जनरली देखने को नहीं मिलेगा, या तो उसके अंदर डीएनए पाया जाता है या आरएनए पाया जाता है, ठीक है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका polio virus, option number B is herpes virus, option number three है आपका सियानोफेज और ऑप्शन नंबर डी है आपका ल्यूको वायरस। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number, question के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर है that is option number D, यानी कि ल्यूको वायरस। आप ल्यूको वायरस एक ऐसा वायरस है जिसके अंदर डीएनए और आरएनए दोनों पाया जाता है। वेरी रेयरेस्ट केस, आपको इसका नाम याद रखना है क्योंकि आपके NEET एग्जाम्स के लिए और आपके GIC के लिए, आपके बॉटनी के लिए, जो आपके एमएससी आप एग्जाम्स दे रहे हैं उसके लिए, tgt पीजीटी के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रेयरेस्ट है ये, ठीक है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। अगला देखिएगा question number three, region in the body where polio virus multiplies is. आपको बॉडी का वो हिस्सा बताना है जहां पर पोलियो वायरस जा करके विभाजित होता है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका muscle cells, option number B है nerve cells, option number C है आपका इंटेस्टिनल सेल्स और ऑप्शन नंबर डी है आपका नन ऑफ द एबव. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number C, यानी कि जो इंटेस्टिनल सेल्स होती है ह्यूमन बींग्स की, वहां पर जा करके पोलियो वायरस जो होता है वो मल्टीप्लाई करता है।
अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number four, interferons curb infection of, यानी इंटरफेरॉन्स जो होते हैं ये किसके इन्फेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है, ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन, चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका fungi, option number B is bacteria, option number C is cancer, option number D is none of the none of these. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number D, यानी कि इन चारों में से इंटरफेरॉन्स किसी के साथ भी एसोसिएटेड नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, question number five, the virus for the first time was synthesized in the form of non living crystals, यानी कि क्रिस्टल्स के फॉर्म में जो क्वेश्चन हमने आपसे अभी पूछा था ना, वही क्वेश्चन देखिए आ गया लौट करके। क्या क्वेश्चन है? The virus for the first time was synthesized in the form of non living crystals, यानी कि सबसे पहले जो वायरस था ना, इसे पहली बार सिंथेसाइज किया था नॉन लिविंग क्रिस्टल्स के रूप में। तो कौन सा वो वायरस था, किस रूप में सिंथेसाइज किया गया था, ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका pox virus, option number B is flu virus, option number C is tobacco mosaic virus और option number D is bacteriophage. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number C, यानी कि टोबैको मोजाइक वायरस। अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number six is causative of chicken pox is, यानी चिकन पॉक्स की जो कॉजिंग एजेंट है उसके नाम को आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा। ऑप्शन नंबर वन है आपका bacteriophage T two, option number B is varicella virus, option number C is S V forty virus और ऑप्शन नंबर डी है आपका एडेनो वायरस। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number B, यानी कि वेरिसेला वायरस जो होता है वो पॉजिटिव एजेंट होता है चिकन पॉक्स का। Very very important for your GIC UP PCS pre, आपके NEET एग्जामिनेशंस के लिए, किसी भी एग्जामिनेशंस के लिए देख लीजिए, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बेहद बेहद इंपॉर्टेंट है, इसे भी आपको स्टिक मार्क करना है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन। चलिए तो सेवेंथ क्वेश्चन पे आते हैं। Seventh question is tetanus germs produce a toxin it affects, यानी टिटेनस जर्म्स ऐसा कौन सा टॉक्सिन प्रोड्यूस करते हैं और वो बॉडी का कौन से हिस्से को इफेक्ट करता है, ये आपको बताना है। चारों ऑप्शन देखिएगा। Option number one is jaw bones, option number B है आपका involuntary muscles, option number C है आपका वॉल्यूंट्री मसल्स और ऑप्शन नंबर डी है आपका बोथ वॉल्यूंट्री एंड इनवॉल्यूंट्री। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number C, यानी कि वॉल्यूंट्री मसल्स जो है, voluntary muscles what, voluntary muscles का कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, वो सारी मसल्स जो आपकी बॉडी, जो आपकी मेंटल एबिलिटी के अकॉर्डिंग आप मूव कर सकते हैं, ठीक है, अपनी इच्छा के अनुसार। वॉल्यूशन मीन्स होता है इच्छा, ठीक है, तो वो सारी मसल जो कि आप अपनी इच्छा के अनुसार मूव करा सकते हैं that are called voluntary muscle. जैसे आपके हाथ पैर के मसल्स होती हैं, ठीक है, आपकी रिब्स की मसल्स होती हैं, तो ये सारे मसल्स क्या होते हैं जो अपनी इच्छा से मूव करा सकते हैं, ठीक है। वो सारे मसल जो आपकी इच्छा के अनुसार मूव नहीं कर सकती उन्हें कहा जाता है इनवॉल्यूंट्री मसल्स, ठीक है। तो आपके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो टेटनस जर्म्स होता है वो एक ऐसे जो टेटनस जर्म्स होते हैं वो ऐसे टॉक्सिन को प्रोड्यूस करते हैं, these toxins are very much infected, very much able able to infect involuntary voluntary muscles, ठीक है। तो according to your question your Option number C is your correct answer, यानी कि वॉल्यूंट्री मसल्स। अगला क्वेश्चन देखिएगा, question number eight. Question number eight है आपका, this is a viral disease, यानी चारों ऑप्शन में आपको एक ऐसी डिजीज़ का नाम बताना है जो कि वायरस के द्वारा वायरस के द्वारा फैलती है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका रिकेट्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका मीजल्स, ऑप्शन नंबर सी है आपका बेरी बेरी और ऑप्शन नंबर डी है आपका सिफाइलिस। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is your option number B, यानी कि मीजल्स एक ऐसी बीमारी है जो कि आपके वायरस के द्वारा स्प्रेड होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है that is option number B, यानी कि मीजल्स। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अच्छा रिकेट्स को देख लीजिए यहाँ पे, रिकेट्स एक ऐसी डिजीज है जो कि माल न्यूट्रिशन के कारण होती है। रिकेट्स हुआ आपका, मैरास्मस हुआ, ठीक है, क्वाशियरकोर हुआ, ये सब प्रोटीन और विटामिन्स की कमी के कारण, प्रोटीन्स की कमी के कारण होती हैं जनरली, ठीक है। बेरी बेरी देखिए तो ये डेफी विटामिन डेफिशिएंसी के कारण होती है। सिफाइलिस ये जो ये जो डिजीज़ आप देख रहे हैं ये ब्रेन की बीमारी है, ठीक है। तो चारों बिल्कुल अलग अलग है। नाइन्थ क्वेश्चन देखिएगा, your ninth question is this is a common communicable disease. आपको चारों ऑप्शन दिए गए हैं और इन चारों ऑप्शंस में से आपको ऐसी डिजीज़ का नाम बताना है जो कि कम्युनिकेबल है, यानी कि स्प्रेडेबल है, ठीक है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका रेबीज़, ऑप्शन नंबर बी है आपका कैंसर, ऑप्शन नंबर सी है आपका एल्काप्टोन्यूरिया और ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर डी है आपका फेनिल केटोन्यूरिया। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकलता है that is option number A, यानी कि रेबीज़ क्या है आपकी, एक रेबीज़ है आपकी कम्युनिकेबल डिजीज़, ठीक है। रिकेट्स की हमने बात की थी तो रिकेट्स रिकेट्स क्या है आपकी माल न्यूट्रिशन के कारण होती है और ये जो कम्युनिकेबल डिजीज़ होती हैं तो ये सभी स्प्रेडेबल डिजीज़ होती हैं। तो रेबीज़ क्या है आपका, एक स्प्रेडेबल डिजीज़ है, किससे होता है? तो जो भी आ, ऐसे डॉग जिनके ऐसे डॉग जो कि इन्फेक्टेड होते हैं रेबीज़ वायरसेस से, वो जब आ, किसी नॉर्मल पर्सन को काटते हैं या बाइट करते हैं, that is results into rabies, ठीक है। रेबीज़ का जो टीका था वो सबसे पहले किसने लगाया था, ये क्वेश्चन आप सभी के लिए, ठीक है। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आने के चांसेस बनते हैं, तो इसको भी आपको क्या करना है, एस्ट्रिक मार्क करना है, ठीक है। Very important for your examination. अगला क्वेश्चन देखिए, question number ten. Question number ten है आपका हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया एक बीमारी का नाम होती है और इसे रेबीज़ के नाम से भी जाना जाता है। तो ये जो हाइड्रोफोबिया आप देख रहे हैं या रेबीज़ देख रहे हैं, ये किसके द्वारा होता है ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिएगा, ऑप्शन नंबर वन है आपका प्रोटोजोन्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका नीमाटोड्स, ऑप्शन नंबर सी है आपका वायरसेस और ऑप्शन नंबर डी है आपका हेलमिन्थीस, ठीक है। तो देखिए आपका जो करेक्ट आंसर है यानी कि हाइड्रोफोबिया जो है वो जिसके कारण होती है, तो पॉजिटिव एजेंट क्या है यहाँ पे आपको बताना है। तो that is और ऑप्शन नंबर सी, यानी कि वायरस जो होता है वो रिस्पॉन्सिबल होता है हाइड्रोफोबिया और रेबीज़ की रेबीज़ की बीमारी के लिए, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आप सभी के लिए कि हाइड्रोफोबिया ये डिजीज़ होती क्या है, तो रेबीज़ जब होती है किसी भी पर्सन को तो जो अफेक्टेड पर्सन होता है उसके अंदर पानी को लेकर के डर बैठ जाता है। जैसे भी ऐसे अफेक्टेड पर्सन को आप ग्लास में पानी देते हैं या फिर कहीं पे भी लेके जाते हैं यहाँ पे पानी होता है, तो पर्सन क्या करता है, the person is getting fear from water. तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था हाइड्रोफोबिया के बारे में, ठीक है। तो एक से मेजर सिम्टम्स में चीज़ें नज़र आती है, माइनर सिम्टम्स में जब ये रेबीज़ ज़्यादातर ज़्यादातर सीवियर केस में नहीं आती तो ये चीज़ें उस टाइम ये विजिबल नहीं होती, ठीक है। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो अभी के सेक्शन का जो हमारा दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेकर आए थे आज की सीरीज़ का, वो यहीं पर ख़त्म करते हैं। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा सेक्शन। नेक्स्ट सेक्शन पर हम बात करेंगे जो कि वायरल डिजीज़ के बारे में एंड वैक्सीनेशन से रिलेटेड होगा, ठीक है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त, नमस्कार।